अगर आप भी अपनी जंदगी को आसान बनाना चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ब्रिज गन्या को दोस्तो इस पार चैत्र नवरात्री की शुरवात 13 अप्रेल से होगी और 21 अप्रेल को नवरात्रे समाप्त हो जाएंगे दुर्गा अश्टमी 20 अप्रेल को और राम नॉमी 21 अप्रेल को मनाई जाने वाली है दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुर्गा अश्टमी और राम नॉमी के दिन आपको क्या एक गलती है जो नहीं करनी है जी हाँ दोस्तों आपको अश्टमी और नौमी इन दोनों दिन कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना है भूल कर भी आपको किसी को भी यहां बताई जाने वाली यह चीज नहीं देनी है वरना आपको बरबाद होने में देरी नहीं लगेगी आखिर वो कुण से चीज है आज इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे तो इस वीडियो के अंतक जरूर बने रहीएगा दोस्तों नवरात्रे चल रही है पूरा माहोल भक्ती में है माता के रंग में माता की भक्ती में डूप चुके है ऐसे में एक बार माता के लिए सच्चे मंसे जैकारा तो बनता है तो सच्चे मंसे कमंस में जरूर लिखे जै माता दी दोस्तो माता रानी के लिए एक लाइक तो जरूर कीजिएगा दोस्तो मातारानी के इन दिनों में बहुत सारे विधान होते हैं पूजा पाठ के भी और दान पुन्य के भी बहुत से नियम होते हैं दान करना बहुत ही अच्छी बात है लेकिन जरूरत से जादा दान और बिना नियम के किये गए काम बड़े बड़े राजाओं को भी रोड पर ला देता है इसलिए दान पुन्य पूजा पाठ हमेशा शमता अनुसार और नियम वेविधी विधान के साथ करने चाहिए यानि कि कुछ साबधानिया है जिनका आपको अश्टमी और नौमी इन दोनों दिनों पर जरूर ध्यान रखना चाहिए जैसे कि कुछ चीजे हैं जो आज हम आपको यहां बताएंगे जो कि आपको अश्टमी के दिन किसी को भी नहीं देनी चाहिए नौमी के दिन भी आपको इन चीजों का ध्यान रखना है वरना आपको नवरात्रों का पल मिलने की जगह मा के करोध का सामना करना पड़ सकता है तो चलिए जाते हैं कि आखिर अश्टमी और नौमी के दिन वो कौन सी वस्तू है जो किसी को भी नहीं देनी चाहिए दोस्तों आज के समय में जीवन में धन एक ऐसी चीज है जिसकी चाहत हर किसी को होती है और बहुत सारे लोग धन कमाने के बहुत उपाई करते हैं कभी-कभी तो दूसरों को परिशान करते हैं तो कभी-कभी दूसरों का ही धन तक भी हड़प लेते हैं दोस्तों इस महा अश्टमी और नोमी पर आपको इस बात का खास खयाल रखना है कि कोई आपसे कितना भी क्यों न मांग ले लेकिन आपको इस दिन किसी भी बाहर वाले व्यक्ति को पैसे देने की भूल नहीं करनी है इस दिन किसी को भी पैसे उधार में नहीं देने चाहिए और यहां तक की इस दिन किसी को कोई भी वस्तु खरीद कर भी नहीं देनी चाहिए कोई गिफ्ट तक भी आपको इस दिन किसी को नहीं देना चाहिए नहीं तो पूरे साल आपको धन की किलत रहेगी इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखिए क्योंकि दोस्तों सब जानते हैं कि नवरातरों के 9 दिन इतने शुब होते हैं हर काम के लिए अब ऐसे में आप अपने लिए कुछ खरी दे, कुछ शॉपिंग करे तो ये बहुत ही जादा शुब होगा नवरातरों के अच्छे दिनों में कोई भी शुब कार्या करने से उसकी बरकत कापी दिनों तक रहती है लेकिन वही अगर आपसे कोई पैसे मांगता है तो उसका मतलब है कि आपके घर से मा लक्ष्मी उसके घर में चली जाएगी इसलिए भूल कर भी पैसे किसी को भी ना दे ना ही उधार पर दे और ना ही किसी को कुछ तौफे में कोई भी चीज खरीद करके इन नो दिन में दे और खासकर अश्टमी और नोमी के दिन लेकिन इस दिन आपको किसी को भी कुछ पकवान खिलाना है प्रसाद खिलाईए अनकादान कीजिए भोग कादान कीजिए ये बहुत ही ज़ादा शुबफल आपको देगा मिठाई बाटिये अश्टमी के दिन और नौमी के दिन मातारानी को नारियल जरूर भेट करें क्योंकि अश्टमी और नौमी तिथी पर मा को नारियल भेट करने से जीवन की बाधाएं समाप्त होती है और ये नारियल आप घर पर मतलाईएगा वही पर छोड़ दीजीगा आपको अगर प्रसाद के लिए नारियल चाहिए तो आप अलग से दूसरे नारियल का प्रसाद चढ़ा सकते हैं लेकिन ये नारियल जो मैंने आपको बताया है कि आपको मातारानी को भेंट में देना है वो आपको मंदिन में ही छोड़ कर के आना है इसे आप मातारानी के लिए ही वही पर छोड़ाए इससे मातारानी सभी मुसीबतों से आपकी रक्षा करेंगे और आशिरवाद में आप पर सदैव के लिए अपनी कृपा बरसाएंगी इसके अलावा आपको अश्टमी के दिन और नौमी के दिन संपूर्ण श्रिंगार की वस्तू या तो आप अश्टमी के दिन या नौमी के दिन मातारानी को संपूर्ण श्रिंगार की वस्तू का अर्पित कीजिए इसके अलावा अश्टमी के दिन या फिर नौमी के दिन संपून श्रिंगार की वस्तु मातारानी को और पित करने का भी विधान है दोस्तों अब आपके मन में ये सवाल होगा कि अगर पैसे नहीं देने तो अश्टमी के दिन या नोमी के दिन जो कन्या पूजा होगी तो दक्षिना कैसे दे तो आपको बता दे के कन्या पूजन के बाद आप जो दक्षिना दे रहे हैं कन्याओं को तो वो आप स्वय मातारानी की ही रूप को यानि के मातारानी को ही चड़ावा दे रहे हैं तो कभी भी इससे आपको नुकसान हो ही नहीं सकता इसलिए बच्चों को आप दक्षिना बिना किसी शंका के दे सकते हैं मन में कोई भी शंका ना रखे साथ ही उन्हें फल दीजिए उनके लिए अगर आप कोई तोफाल आये हैं तो बे जिजक ला सकते हैं यहां बात हो रही है किसी भी बाहरी व्यक्ति को अपने घर की लक्षमी पकड़ानी की लेकिन छोटी छोटी कन्यायत तो सोय मातारानी का रूप है उन्हें अगर आप कोई भेट देना चाहती है दक्षीना देना चाहती है तो इसमें कोई भी गलत नहीं है आप उन्हें खास करके कुछ भी दें लेकिन केला तो आप जरूर दे आप फल दीजिए बच्चे खाएंगे मस्त रहेंगे स्वस्त रहेंगे और आपको आशिरवाद भी देंगे तो दोस्तो सच्चे मन से मातारानी की आरादना करे पूजा पाट करे मातारानी की क्रिपा आप पर बरसती रहीगी आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शियर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद तोस्तों आपका दिने शुब रहे जयमा लक्ष्मी जयमा तादी